भट्टू कलां में ट्रेन के नीचे आया युवक पांच बहनों का इकलौता भाई था, हुई शिनाख्त। भट्टू कलां रेलवे स्टेशन पर श्री गंगानगर जाने वाली सवारी गाड़ी के नीचे आने से एक युवक की मौत। शुक्रवार को मृतक की पहचान राजस्थान के महराना निवासी करीब 30 वर्षीय रोहतास के रूप में हुई है, जो पांच बहनों का इकलौता भाई था। उसके पिता का कई वर्ष पूर्व देहांत हो गया, जिसकी दो माह पूर्व ही शादी हुई थी, जो भट्टूकलां में ट्रेन के नीचे आने से काल का ग्रास बन गया। इस घटना की गांव में सूचना मिलते ही शोक की लहर दौड़ गई। शुक्रवार को रेलवे पुलिस ने शव का फतेहाबाद नागरिक अस्पताल से पोस्टमार्टम करवाकर उनके परिजनों को सौंप दिया। इस मामले में पुलिस ने इत्तफाकिया कार्रवाई की है। गुरुवार साय हिसार की तरफ से आने वाली रेलगाड़ी भट्टू रेलवे स्टेशन पर ठहराव के बाद जब वापस चलने लगी तो इसी दौरान एक युवक रेलगाड़ी के नीचे आ गया। करीब 30 वर्षीय युवक की ट्रेन के नीचे आने से मौत हो गई। रेलवे पुलिस आदमपुर के इंचार्ज सुरजीत सिंह ने बताया कि पुलिस ने इस मामले में इत्तफाकिया कार्रवाई की है और मृतक का पोस्टमार्टम करवाकर सब उनके परिजनों को सौंप दिया है। भट्टू मंडी में रसगुल्ला फैक्ट्री पर हुई सीएम फ्लाइंग की छापामार कार्रवाई। सीएम फ्लाइंग हिसार गुप्तचर विभाग व जिला फूड सेफ्टी अधिकारी की टीम ने भट्टू मंडी में बालाजी रसगुल्ला फैक्ट्री पर शुक्रवार को छापामार कार्रवाई को अंजाम दिया, जिसमें भारी मात्रा में तैयार व बिना तैयार मिठाई मिली है। सीएम फ्लाइंग टीम में ASI Bajrang, ASI Sadhuram, ASI Ramkaran, जिला खाद्य सुरक्षा अधिकारी डॉक्टर सुरेंद्र पूनिया ने भट्टू मंडी में फतेहाबाद रोड स्थित बालाजी रसगुल्ला फैक्ट्री में रेड की। इस दौरान वनस्पति चांसलर कंपनी घी के प्रत्येक 15 किलोग्राम के चौवन टीन, मावा फीका तैयार किया हुआ 24 टीन प्रत्येक 18 किलोग्राम, 150 कट्टे चीनी प्रत्येक 50 किलोग्राम, 700 किलोग्राम रसगुल्ला तैयार किए हुए टब में व 125 टीन प्रत्येक 11 किलोग्राम तैयार किए हुए रसगुल्ले, 40 किलोग्राम मावा खुला, 100 किलोग्राम गुलाब जामुन तैयारशुदा, 100 किलोग्राम पनीर तैयार किया हुआ टब में खुला, 200 किलोग्राम घी तैयार किया हुआ खुला छोटे ड्रम में, 60 किलोग्राम क्रीम लूज तैयार की हुई, 40 किलोग्राम बर्फ़ी खोआ, 5 लीटर कल क्लोसिस क्रीम, पाँच लीटर फ्लेक्सी क्रीम मिली। इस दौरान टीम ने सभी सामान के पाँच पाँच सैंपल लिए हैं। टीम ने कुछ खराब मावा जिसको फफूंदी लगी हुई प्रतीत हुई, उसे डिस, डिस्ट्रॉय किया है। टीम इंचार्ज एसआई बजरंग ने बताया, प्रदेश सरकार के आदेशानुसार व त्योहारों के सीजन में उनकी छापामार कार्रवाई लगातार जारी रहेगी। भट्टूकलां में रसगुल्ला फैक्ट्री पर भारी मात्रा में तैयार व बिना तैयार सामान मिला है। जिला खाद्य सुरक्षा अधिकारी सुरेंद्र पूनिया ने बताया कि सैंपलिंग की गई है। सैंपल की रिपोर्ट के आधार पर आगामी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि मिलावटखोरों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। राजकीय वरिष्ठ संस्कृत मॉडल स्कूल भट्टू कलां में साइबर क्राइम को लेकर जागरूकता कैंप का हुआ आयोजन। महिला एवं बाल विकास विभाग के निर्देशानुसार जिला बाल संरक्षण कार्यालय द्वारा यहाँ शुक्रवार को राजकीय वरिष्ठ संस्कृत मॉडल स्कूल भट्टू कलां में साइबर क्राइम की रोकथाम व बचाव हेतु एक जागरूकता कैंप का आयोजन किया गया। इस कैंप में जिला बाल संरक्षण कार्यालय की ओर से legal cum probation officer advocate Brijesh Sevda व साइबर सेल पुलिस विभाग की ओर से पीएसआई रामवीर सिंह ने बच्चों को व अभिभावकों को साइबर क्राइम के बारे में जागरूक किया। कार्यक्रम के दौरान उन्होंने साइबर क्राइम क्या होता है, इससे कैसे बचा जा सकता है व साइबर क्राइम का शिकार होने पर कैसे उसकी शिकायत की जा सकती है, इस बारे में विस्तार से जानकारी दी। उन्होंने फेसबुक हैकिंग, व्हाट्सएप हैकिंग, फर्जी वेबसाइट, क्यूआर कोड के माध्यम से होने वाले फ्रॉड बारे सावधानी बरतने की भी सलाह दी। उन्होंने कहा कि साइबर क्राइम की घटना घटना होने पर तुरंत 1930 पर कॉल करना चाहिए ताकि साइबर क्राइम से संबंधित आपराधिक घटना पर अंकुश लगाया जा सके और जल्द से जल्द इस संबंध में कार्रवाई कर दोषी के खिलाफ शिकंजा कसा जा सके। उन्होंने कहा कि हमें सावधानी रखनी चाहिए ताकि हम किसी भी साइबर क्राइम की घटना का शिकार न हों।